Hello friends, hello students, welcome to the English classes. ये class 9th के इंग्लिश के मोमेंट्स का यानी सप्लीमेंट्री रीडर का चैप्टर नंबर एट है, A house is not a home by Jean Gaudissart. इसका आज हम लोग mcq करेंगे, multiple choice questions. This is very important for your examination with explanation. आइए बिना देर के हम इसे स्टार्ट करते हैं। ये फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, It was a cold and windy fall, यानी यह एक ठंडी और हवा भरी पतझड़ थी। ए ऑप्शन है मॉर्निंग यानी सुबह, बी ऑप्शन है डे दिन, सी ऑप्शन है नाइट यानी रात, डी ऑप्शन है आफ्टरनून यानी दोपहर। तो इसका सही ऑप्शन है बी डे यानी दिन। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, my teachers would encourage me to get involve in school, यानी मेरे शिक्षक मुझे स्कूल में शामिल होने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। ए ऑप्शन है प्रोग्राम्स यानी कार्यक्रम, बी ऑप्शन है गेम्स यानी खेल, सी ऑप्शन है एक्टिविटीज़ यानी गतिविधियों, सी डी ऑप्शन है फेस्टिवल्स यानी त्यौहार। तो इसका सही ऑप्शन है सी एक्टिविटीज़ यानी गतिविधियों। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, my mother kept stoking the fire to keep the house nice and, यानी मेरी माँ घर को अच्छा रखने और के लिए आग लगाती रही। ए ऑप्शन है वार्म यानी गर्म, बी ऑप्शन है ब्राइट यानी चमकीला या उज्जवल, सी ऑप्शन है टीडी और डी ऑप्शन है कोल्ड ठंडा। तो इसका सही ऑप्शन है ए वार्म यानी गर्म। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, the smoke began to fill the room so quickly that we could barely, यानी कमरे में धुआं इतने तेज़ी से भरने लगा कि हम मुश्किल से ही। ए ऑप्शन है ब्रीथ यानी सांस ले पाए, बी ऑप्शन है सी यानी देख पाए, सी ऑप्शन है स्टैंड यानी खड़े हो पाए, डी ऑप्शन है गो आउट यानी बाहर जाए। तो इसका सही ऑप्शन है बी सी यानी देख पाए। फाइव नंबर क्वेश्चन है, the author had rescued the cat when she was, यानी लेखक ने बिल्ली को तब बचाया था जब वह थी। ए ऑप्शन है रनिंग अवे यानी भाग रही, बी ऑप्शन है coming out of the house घर से बाहर आ रही, सी ऑप्शन है किटन यानी एक बिल्ली का बच्चा, डी ऑप्शन है कॉट इन फायर यानी आग में फंस गई। तो इसका सही ऑप्शन है सी एक किटन यानी एक बिल्ली के बच्चा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, the author had kicked his shoes off when he was doing his, लेखक ने अपने जूते उतार दिए थे जब वो अपना काम कर रहा था। ए ऑप्शन है होमवर्क यानी गृह कार्य, बी ऑप्शन है वॉशिंग यानी धुलाई कर रहा, सी ऑप्शन है हाउस होल्ड चोर्स यानी घर के काम, डी ऑप्शन है प्लेइंग यानी खेल रहा। तो इसका सही ऑप्शन है ए होमवर्क यानी गृह कार्य।
सेवन नंबर क्वेश्चन है the clothes I were wearing looked, यानी मैंने जो कपड़े पहने थे वे दिख रहे थे। ए ऑप्शन है ब्राइट यानी उज्जवल, बी ऑप्शन है टैटर्ड यानी फटा हुआ, सी ऑप्शन है सैबी यानी जर्जर, डी ऑप्शन है वेर्ड यानी अजीब। तो इसका सही ऑप्शन है डी वेर्ड यानी अजीब। एट नंबर क्वेश्चन है आई रैन ओवर एंड यानी मैं दौड़ा और। ए ऑप्शन है केम बैक यानी वापस आ गया, बी ऑप्शन है हग्ड हर उसे गले लगाया, सी ऑप्शन है कॉल्ड हर उसे बुलाया, डी ऑप्शन है काट दे किटन यानी बिल्ली का बच्चा पकड़ा। तो इसका सही ऑप्शन है बी हग्ड हर उसे गले लगाया। नाइन नंबर क्वेश्चन है I walked around school like यानी मैं स्कूल में घूमता रहा जैसे। ए ऑप्शन है ज़ॉम्बी यानी एक ज़ॉम्बी की तरह, बी ऑप्शन है स्ट्रेंजर एक अजनबी की तरह, सी ऑप्शन है मैडमैन एक पागल आदमी की तरह, डी ऑप्शन है एन इम्पोर्टेंट फिगर यानी महत्वपूर्ण व्यक्ति के रूप में। तो इसका सही ऑप्शन है ए ए ज़ॉम्बी यानी एक ज़ॉम्बी की तरह। टेन नंबर क्वेश्चन है it always seems that bad news spreads यानी हमेशा ऐसा लगता है कि बुरी खबर फैलती है। ए ऑप्शन है स्लोली यानी धीरे धीरे, बी ऑप्शन है क्विकली यानी जल्दी से, सी ऑप्शन है ग्रेजुअली क्रमशः, डी ऑप्शन है रैपिडली तेजी से। तो इसका सही ऑप्शन है बी क्विकली यानी जल्दी। तो हम उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि पसंद आई होगी तो अपने फ्रेंड सर्किल में अपने दोस्तों के पास इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.